नमस्कार दायंगल में आपका स्वागत है प्रदेश सरकार के ओर से तमाम इंतिजाम किये जाने के बाद भी प्रदेश में कोरोना महामारी पर नगाम लगापाना मुश्किल होता जा रहा है इस महामारी के कारण प्रदेश में एक भी मौत ना हो, सरकार के लिए ये सबसे बड़ी चुनाती है ऐसे में सुबे के मुख्या अशोग गहलोत ने और सक्ती अपनाते हुए अब 8 की बजाए 13 जिलो में नाइट कर्फियों लगाने के आदेश जादी कर दिये है प्रदेश में कोरोना संक्रमन की भरती रफ्तार के मद्दी नजर प्रदेश सरकार ने गंभीरता दिखाते हुए तमाम जरूरी कदम उठाए यहां तक कि जब विशेशग्यों ने इस महामारी को रोखने के लिए मास्क पहनना अनिवारे करने की सलह दी तो विदानसभा में विधेयक भी पास करवाया गया उमीद थी कि इससे प्रदेश में कोरोना की रफ्तार कुछ हद तक जरूर रुखेगी लेकिन इसके बावजूर मामले भरते रहें ऐसे में अब मुख्यमंत्री ने जीवन और आजीवी का दौनों बचाने के फर्मूले बर काम करते हुए प्रदेश के 13 जिलो में रात 8 बजे से सुब़े 6 बजे तक कर्फ्यू लगाई जाने के आदेश जारी कर दिये हैं यही नहीं प्रदेश के कोरोना कंटैन्मेंट जोन शेत्रों में लॉकडाउन के स्तिती कोबी 31 दिसंबर तक के लिए बढ़ा दिया गया है नए आदेश के अनुसार कलेक्टर इस्तर पर कंटैन्मेंट जोन को माइक्रो लेवल पर चिन्नित कर नोटिफाई किया जाएगा साथ ही इसकी सूची स्वास्त एवं परिवार कल्यान और पुलिस विभाग के साथ साजा की जाएगी इसी के तहट थाने के बीट अधिकारी कम से कम तीन दिन में एक बार ऐसे व्यक्ति के घर जाकर और पूछताच कर सुनिश्चित करेंगे कि वो व्यक्ति घर में ही है ये है प्रदेश सरकार की नई गाइडलाइन्स में स्कूल कॉलेज 31 दिसंबर तक बंद रहेंगे उनलाइन क्लासेज जारी रहेंगे उनलाइन क्लासेज के लिए 50 प्रतिशत स्काफ बुला सकेंगे सिनेमा, हॉल, मल्टिप्लैक्स और ऐसे भीड भाड़ वाले स्थान बंद रहेंगे सामजिक, राजनितिक और बड़े आयोजन पर 31 दिसंबर तक रोक चिन्नित 12 जिलों में शाम 7 बजे बाद बाजार बंद होंगे जरूरी सेवाओं से जुड़े संस्थान खुले रह सकेंगे 24 गंटे काम और नाइट शिफ्ट वाले आफिस खुलेंगे आईटे कंपनी, कैमिस्ट शॉप, मेडिकल सर्विस, वर्क प्लेस खुले रहेंगे दूसरे राज्यों से आने वाले और सामान लाने वाले लोगों को कर्फ्यू से छुट विवाकारिक्रमों, इमरजेंसी सेवा वाले लोग आजा सकेंगे इस तरहे प्रदेश सरकार को कोरोना महामारी को रोपने के लिए अपने स्तर पर हर संभव कदम उठा रही हैं हाल ही में सरकार ने नीजी अस्पतालों को चिकित्सा लैव में कोरोना की आईटी पीस्यार जाँच करवाने की दर्भी 1200 रुपे से घटा कर अधिकतं 800 रुपे निर्धारित कर दी है अब जरूरी है कि लोग कोरोना महामारी को लेकर लापरवाही न वरते कोरोना के संभावित लक्षन दिखने पर जाँच करवाए और लोगों से शारिरिक दूरी बनाई रखे साथ ही इस बात को समझे कि उनकी छोटी सी लापरवाही उनके और उनके आसपास के लोगों के लिए परिशानी का सबब बन सकती है